एक पड़ोसी पर नौ साल के बच्चे के शरीर पर चावल का गरम मार फेंकने के गंभीर आरोप लगे हैं। यह घटना बुधवार की दोपहर को मोथाबारी थाना के केशरपुर इलाके में घटी है। आप एक बार फिर सुनिए पूरी घटना क्या हुई थी। एक पड़ोसी पर नौ साल के बच्चे के शरीर पर चावल का गरम मार फेंकने के गंभीर आरोप लगे हैं। ये घटना बुधवार को दोपहर को मोथाबारी थाना के केशरपुर इलाके में घटी है। बता दें कि चावल के गरम मार के कारण बच्चे का शरीर बुरे तरीके से झुलस गया था। फिलहाल घायल बच्चे का मालदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में इलाज चल रहा है। वहीं पता चला है कि उस बच्चे का नाम मीरारुल अली है। आरोप है कि आज सुबह बच्चा अपने घर के पास ही खेल रहा था, तभी एक पड़ोसी ने बच्चे के शरीर पर गर्म चावल का मार फेंक दिया। इसके बाद बुरे तरीके से जख्मी हालत में उस बच्चे को मालदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल ले जाया गया। फिलहाल बच्चे की हालत गंभीर बनी हुई है। पता चला है कि गर्म मार के कारण उस बच्चे का शरीर लगभग पचास प्रतिशत तक जल चुका है। दिल को दहला देने वाली खबर आप एक बार फिर सुनिए। एक पड़ोसी पर नौ साल के बच्चे के शरीर पर चावल का गर्म मार फेंकने के गंभीर आरोप लगे हैं। यह घटना बुधवार की दोपहर को मोथाबारी थाने के केशरपुर इलाके में घटी है। पता चला है कि चावल के गर्म मार के कारण बच्चे का शरीर बुरे तरीके से झुलस गया था। फिलहाल घायल बच्चे का मालदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में इलाज चल रहा है। पता चला है कि उस बच्चे का नाम मीराउल अली है। आरोप है कि आज सुबह बच्चा अपने घर के पास ही खेल रहा था, तभी एक पड़ोसी ने बच्चे के शरीर पर गर्म चावल का मार फेंक दिया। इसके बाद बुरे तरीके से जख्मी हालत में उस बच्चे को मालदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल ले जाया गया। फिलहाल बच्चे की हालत गंभीर बनी हुई है। वहीं पता चला है कि गर्म मार के कारण उस बच्चे का शरीर लगभग पचास प्रतिशत तक जल चुका है। आपको बता दें कि आगे भी हम इस खबर पर नजर रखेंगे, जो भी अपडेट्स आएगा हम आप तक पहुंचाने पहुंचाएंगे।